हेलो एवरीवन, आज है सेवन्थ अगस्त और आज इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं Suzlon Energy के बारे में। और, और आज एक सुबह सुबह बड़ी अपडेट आई है सुजलॉन को लेकर और जिसके चलते साढ़े तीन परसेंट की बड़ी रफ्तार इसने पकड़ी भी है। और देखा जाए तो जहां पिछले एक महीने में बाजार ने थोड़ी बहुत गिरावट पिछले दो दिनों में तो दिखाई थी, लेकिन यहाँ पर अगर आप देखोगे तो तेज़ी अभी भी बरकरार है। चौबीस परसेंट की तेज़ी है। हालांकि सेवेंटी वन रुपीज़ पे गया था, बाद में जब दो दिन मार्केट करेक्ट हुआ तो ये भी गिरकर सिक्सटी सिक्स रुपीज़ पर आया ज़रूर था, लेकिन आज फिर से तेज़ी देखने को मिली क्योंकि बड़ी अपडेट आई है। यहाँ पर एक बड़ी कंपनी को इन्होंने अक्वायर करा है। बात करेंगे वीडियो में इसके बारे में, लेकिन उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ अभी इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगे भी बहुत सारे वीडियोस हैं जो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगे। तो एक महीने में चौबीस परसेंट की बेहतरीन रफ्तार है और एक साल में दो सौ पैंसठ परसेंट की बड़ी तेज़ी है। ग्राफ देखो इंटरेस्टिंग है, तेज़ी आई थी, फिर कुछ टाइम कंसोलिडेट किया, फिर बड़ी रफ्तार पकड़ी इसने और अभी भी अगर आप देखो तो वो तेज़ी बरकरार है। हालांकि मुझे लगता है कि कुछ दिनों बाद आपको एक प्रॉफिट टेकिंग यहाँ पर देखने को मिल सकती है, लेकिन लॉन्ग टर्म का आउटलुक बेहतरीन है। यहाँ पर लॉन्ग टर्म के लिहाज से मुझे लगता है कि पोटेंशियल है इस कंपनी में, कोई दिक्कत नहीं है। हालांकि अगर आप पाँच साल का ग्राफ देखो तो एक हज़ार छः सौ परसेंट का ग्रोथ है। कोविड के टाइम पे ये दो रुपये का शेयर हुआ करता था और तब मैंने ये कहा था कि हम इसको स्विंग ट्रेड के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं, तेज़ी आए बेचो, गिरावट आए खरीदारी करो। लेकिन जैसे ही फंडामेंटल में इंप्रूवमेंट आया, जब चौदह पंद्रह रुपये का ये शेयर था दो हज़ार तेईस में, तब मैंने कहा था कि अब इसको लॉन्ग टर्म के लिए आपको परस्यू करना चाहिए। लॉन्ग टर्म के लिए आप इसको पोर्टफोलियो में रख सकते हो, खरीद के भूल जाओ, अप्स एंड डाउन्स बीच बीच में आते रहेंगे, लेकिन लॉन्ग टर्म के लिहाज से मुझे लगता है कि कंपनी बच चुकी है। लॉन्ग टर्म के लिहाज से अब यहाँ पर तेज़ी बरकरार रहेगी और वो देखने को मिल भी रहा है। शानदार रफ्तार है। और जो आज की तेज़ी आई है यहाँ पर साढ़े तीन परसेंट की जो रफ्तार है, उसकी सबसे बड़ी वजह यहाँ पर यह है कि सुजलॉन ने रिनोम एनर्जी करके कंपनी है उसमें सेवेंटी सिक्स परसेंट का स्टेक खरीद लिया है छः सौ साठ करोड़ रुपए इसमें। हालांकि ये जो स्टेक खरीदारी है वो दो अलग अलग पार्ट में होगी। अब यहाँ पर होना ये है कि इन्होंने आज ही मतलब कल बताया था ये चीज़, बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज को इन्फॉर्म करा था ये जो डील हुई है उसको लेकर, और यहाँ पर सेवेंटी सिक्स परसेंट खरीदारी होने वाली है। हालांकि दो पार्ट में होगी। द फर्स्ट सेगमेंट होगा डील का जो एग्जीक्यूट करा जाएगा सुजलॉन के, जहां पर वो इक्यावन परसेंट का स्टेक खरीदेंगे रिनोम में और चार सौ करोड़ रुपए में। उसके बाद then in a time period of eighteen month, उसके बाद अठारह महीने के अंदर, ठीक है, कंपनी और पच्चीस परसेंट का स्टेक अक्वायर करेगी दो सौ साठ करोड़ रुपयों में, ठीक है। तो ये चीज़ है, दो ट्रांजेक्शन यहाँ पर होने वाले हैं। और देखो अच्छी बात है, स्मार्ट प्ले इन्होंने ये करा है कि पहले इनको सिर्फ चार सौ करोड़ देने पड़ेंगे, इक्यावन परसेंट का स्टेक अक्वायर करेंगे, लेकिन साथ ही साथ डील ऑलरेडी अभी से कर ली कि देखो भैया अठारह महीने में हम कभी भी आपसे पच्चीस परसेंट खरीद सकते हैं दो सौ साठ करोड़ में, जिसका मतलब ये कि कंपनी को टाइम मिल गया और पैसा इकट्ठा करने का, और यहाँ पर ही अच्छी बात है उनके लिए। हालांकि रिनोम एनर्जी की अगर हम बात करें तो वो भी एक बड़ी कंपनी है जो रिन्यूएबल एनर्जी सेक्टर में काम करती है, और यहाँ पर कंपनी विद असेट्स ऑफ अगर आप देखते हो तो एक हज़ार सात सौ अस्सी मेगावाट से भी ज़्यादा के इनके विंड एनर्जी सेगमेंट में है।
148 मेगावाट का यहाँ पर सोलार में है और 572 मेगावाट का in BOP under maintenance across the customer segment. तो ये एक अच्छी बात है। इनका जो टर्नओवर था फाइनेंशियल ईयर 2024 का वो 213 करोड़ के आसपास का था कंपनी का, जो कि छोटी कंपनी है, लेकिन डेफिनेटली अब सुजलॉन के साथ या इसके आने से और जिस सेगमेंट में सुजलॉन काम करती है उसी, उसी सेगमेंट में ये कंपनी भी है, तो कहीं ना कहीं फ़ायदा दोनों का होगा। This strategic acquisition will help unlock जो रेनॉन का जो कोर पोटेंशियल है and position in a form of place of strength become the leader independent service provider and the custodian of the multi brand renewable energy assets. तो एक अच्छी बात रहेगी आने वाले टाइम में सुजलॉन के लिए भी ये चीज़ बेहतर होने वाली है, क्योंकि अच्छे खासे असेट्स उनके पास है जिसका इस्तेमाल ये कंपनी अच्छे से कर सकती है यहाँ पर। और ये deal will provide Suzlon the opportunity to tap into the 32 gigawatts in non Suzlon wind energy assets in India. तो कंपनी के मेरे हिसाब से डील है, अच्छी डील हुई है। और, और यहाँ पर सबसे बड़ी बात यह है कि आज से एक दो साल पहले सुजलॉन खुद स्ट्रगल कर रही थी कर्जे को लेकर, ठीक है, लेकिन दो साल में चीज़ें जो टर्न अराउंड हुई है वो वाकई में बहुत अच्छी है इनके लिए। और अब ये खुद खरीद रहे हैं बाकी कंपनियों को। और यहाँ पर अगर आप वॉल्यूम्स की बात करें, बाज़ार खुला है जस्ट अभी, और कितनी क्वांटिटी में ट्रेडिंग हो गई यहाँ पर साढ़े तीन करोड़ के आसपास शेयर ट्रेड हो चुके हैं। बड़ी क्वांटिटी में ट्रेडिंग भी चल रही है। इसका जो मार्केट कैप है वो 93,000 करोड़ से भी ज़्यादा का है। बहुत जल्दी 1 लाख करोड़ क्रॉस कर जाएगा, लेकिन उसके बाद ये एक रेंज में फंसेगा और शायद लंबा टाइम लेगा वहाँ से निकलने के लिए। कंपनी को लेकर अगर आप देखोगे तो यहाँ पर जियोजीत का टारगेट 73 रुपीज़ का था और वहीं पे जाता नज़र भी आ रहा है। हालांकि 25 जुलाई को ये टारगेट दिया था, हालांकि बीच में अभी आ, मतलब पिछले हफ्ते ही शायद ये 71 72 पे तो गया ही था। और जहाँ तक बात करी जाए इस कंपनी में तो देखिए डिविडेंड अभी पे नहीं कर रहा है और मुझे लगता है कि पे नहीं करेगा अभी कुछ टाइम के लिए। रीज़न है कि कंपनी अभी ही तो भैया कर्जे से बाहर आई है, ठीक है, तो धीरे धीरे कंपनी अपनी बैलेंस शीट को मजबूत करेगी, अपने कैश फ्लो को बढ़ाने की कोशिश करेगी, उसके बाद डिविडेंड पे आउट होगा। उसमें उसमें शायद दो साल निकल जाएंगे, उसके बाद शायद हो सकता है कि आपको ये डिविडेंड पे आउट ज़रूर करता नजर आए। और जहाँ तक इसके वैल्यूएशन की बात करें, देखो महंगा तो है, 104 का पी है इसका, सेक्टर पी 51 का है, लेकिन आपको बता दें कि 110 का पी था इसका जब ये आपको आ, मतलब पैंसठ के आसपास मिल रहा था, ठीक है, तो कहीं ना कहीं ये थोड़ा बहुत एडजस्ट हुआ है यहाँ पर। उसकी वजह यह है कि नंबर्स जब इनके अच्छे आए हैं तो कहीं ना कहीं उसके चलते एडजस्ट होता है ये। पी रेशियो का मतलब होता है प्राइस टू अर्निंग रेशियो, कितना प्राइस है और कितना अर्न कर रही है कंपनी। और धीरे धीरे अगर आप देखोगे तो इनकी अर्निंग तो बढ़ रही है, इनके प्रॉफिट्स बढ़ रहे हैं, हालांकि आप देख सकते हैं कि मार्च में जहां 2200 करोड़ के रेवेन्यू थे और प्रॉफिट दो मतलब 255 करोड़ का था, जून में रेवेन्यू कम हुए लेकिन प्रॉफिट बढ़ गया। रीज़न क्या हो रहा है यहाँ पर कि पहले एक बहुत सारा जो पैसा था इनका वो इनके डेट को चुकाने में जा रहा था, अभी वो नहीं हो रहा है। तो ये एक अच्छी बात है इनके लिए और आने वाले टाइम में बहुत सारी चीज़ें आपको सुजलॉन को लेकर देखने को मिलेगी। ये आज की खबर है कि भाई इतने इस कंपनी में इतना स्टेक खरीद रहे हैं ये, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। इसके अलावा एक और बड़ी अपडेट्स है, वो है इनके मर्जर को लेकर। सुजलॉन को की ही एक एक होली ओन सब्सिडरी कंपनीज है, ठीक है, जो मेंटेनेंस का काम करती है, उसको इसके अंदर मर्ज करा जाएगा और उसका फ़ायदा ये होगा कि उसके चलते इनके रेवेन्यू प्रॉफिट में आपको एक बड़ी तेज़ी देखने को मिलेगी क्योंकि उसका रेवेन्यू भी यहाँ पर ऐड होता नजर आएगा। तो ये चीज़ें बेहतर होगी उस टाइम पर। इतना ही नहीं, अभी इस कंपनी में भी इतना स्टेक एक्वायर करा है तो अगर वहाँ पे भी टर्न अराउंड स्टोरी देखने को मिलती है तो चीज़ें बेहतर होगी। तो धीरे धीरे अब एक अच्छी पोजीशन पर आ रहा है, उसका फ़ायदा इसको डेफिनेटली मिलेगा। यहाँ पर जहाँ तक शेयर होल्डिंग की बात करें तो जो प्रमोटर की होल्डिंग है वो 13.27 है। वो प्रमोटर की होल्डिंग वैसे भी कम है, लेकिन एटलीस्ट प्रमोटर का एक भी शेयर गिरवी नहीं है। पहले क्या था कि प्रमोटर की होल्डिंग बहुत सारी गिरवी भी थी, अब वो नहीं है। म्यूचुअल फंड्स देखो तो दिसंबर से लेकर अब तक बड़ी क्वांटिटी खरीद चुके 1.33% से 3.82 पर आए हैं। अगर हम डोमेस्टिक की बात करें तो 4.82% से वो भी बढ़कर 5.34% पर आए। और एफ आईज भी अगर आप देखो यहाँ पर तो 17.83% से वो भी बढ़कर 21.53 पर आए हैं। रिटेल की मैं बात करूँ तो उन्होंने बिकवाली करी है 25.62% से वो घटे हैं यहाँ पर, वो 23.16 पर आए हैं। तो देखा जाए तो यहाँ पर इंस्टीट्यूशंस बाइंग देखने को मिली है पिछले दो क्वार्टर में, जो कि अच्छी बात है। यहाँ पर वो भी एक पॉजिटिव चीज़ यहाँ पर ऐड कर रही है। ओवरऑल सुजलॉन को लेकर अगर मैं बात करूँ तो अगेन कहूँगी कंपनी ख़राब नहीं है, मैं लॉन्ग टर्म का आउटलुक यहाँ पर पॉजिटिव मान के चल रहा हूँ। लेकिन शॉर्ट टर्म में मुझे लगता है कि जब वापस सत्तर रुपये के आसपास जाने की ये कोशिश करेगा, उसके बाद फिर से एक रेजिस्टेंस लेवल डेफिनेटली वहाँ पर बैठा रहेगा और वो देखना इंटरेस्टिंग है कि उसको ब्रीच करता है कि नहीं। आज की जो तेज़ी आई उसकी सबसे बड़ी वजह जो खबर निकल कर आई थी यहाँ पर, वो यहाँ पर ज़रूर है, ठीक है। तो खबरों का बाज़ार यहाँ पर गर्म है, जिसके चलते तेज़ी देखने को मिली है और डेफिनेटली मर्जर एक बहुत बड़ा इवेंट इनका आने वाले टाइम में होने वाला है। और ये मर्जर इनके लिए पॉजिटिव इसीलिए भी है क्योंकि होली ओन सब्सिडरी है, ना कि कोई अलग से कंपनी है और वो इसके साथ मर्ज होगी तो वैल्यूएशन इस तरीके से होगा, नहीं, इसी की कंपनी है, होली ओन सब्सिडरी है जो लिस्टेड नहीं है, इसी का पार्ट थी, उसको इसके अंदर मर्ज करा जा रहा है यहाँ पर, जो कि एक अच्छी बात होगी इसके लिए, वो बुरी चीज़ नहीं है। तो नज़र रखिए सुजलॉन के ऊपर और मैं इतना ही कहूँगा कि है तो होल्ड करो, लेकिन फ्रेश बाइंग की जहाँ तक बात आती है, जो नज़रिया है वो बाय ऑन डिप्स का होना चाहिए। बाय ऑन डिप्स का मतलब यह है कि एक दो रुपये गिरे तब एवरेज मत कर लेना, एटलीस्ट पंद्रह बीस परसेंट का डिक्लाइन जब आता है या फिर दस बारह परसेंट का डिक्लाइन जब आता है तब धीरे धीरे ऐड करने के मौके ढूंढने चाहिए और जो, और जो आपका नज़रिया है वो लॉन्ग टर्म का होना चाहिए। मुझे लगता है कि जब ये सत्तर से पचहत्तर के बीच में जाएगा तब एक रेजिस्टेंस लेवल वहाँ पर ज़रूर होगा जो इसको नीचे की तरफ ड्रैग करेगा और तब डेफिनेटली मौके भी बनेंगे यहाँ पर। अगेन ये मेरा पर्सनल ओपिनियन है, कोई भी इन्वेस्टमेंट एडवाइस नहीं है। ये वीडियो को यहीं पे एंड करता हूँ। पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें, चैनल पर अगर आप पहली बार हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें।
और सुजलॉन के बारे में आप क्या सोचते हैं वो भी वो भी आप मुझे कमेंट में लिख के बता सकते हैं। Thank you.